गर्मियों में स्पेशली ज़्यादा तला भुना खाने की इच्छा नहीं होती और कुछ भी हल्का फुल्का बहुत बढ़िया लगता है। तो ऐसे में मैं आज बहुत क्रिस्पी, सुपर टेस्टी, कम तेल में बनने वाला हेल्दी सा नाश्ता लेकर आई हूँ। और मज़े की बात यह है कि बिना प्याज लहसुन के ये बनेगा। तो हर कोई जिन्हें प्याज लहसुन का खाना खाना पसंद नहीं है, वो ये रेसिपी ट्राई करें, उन्हें पसंद आएगी। तो एक कप ले लें सूजी, बारीक मोटी कैसी भी सूजी ले लें, इसे थोड़ा सा ग्राइंड कर लें आप। अगर फाइन सूजी है तो एज इट इज़ इस्तेमाल करें और अगर दानेदार है तो फाइन पीसे। थोड़ा सा नमक डालें और पानी डालकर इसका सॉफ्ट सा डो बना लें। जैसे गेहूँ का आटा लगाते हैं ना, बिल्कुल ऐसा थोड़ा थोड़ा पानी डालें और डो लगाकर पाँच मिनट के लिए रेस्ट रखें। उसके बाद एक कढ़ाई में हम डालेंगे अदरक का और हरी मिर्ची का पेस्ट। तो थोड़ा सा एक छोटा चम्मच तेल डालें, अदरक मिर्ची का पेस्ट डालें अपनी पसंद के हिसाब से। एक चौथाई कप स्लाइस्ड पत्ता गोभी, एक चौथाई कप शिमला मिर्ची और एक चौथाई कप गाजर। जो भी सब्ज़ी आपको पसंद हो, बीन्स हैं या जो भी आप खाते हैं, वो सब्ज़ी डालें। दो से तीन मिनट मीडियम हीट पर पका लें। आधा चम्मच चाट मसाला, एक चौथाई चम्मच मैंगो, ड्राई मैंगो पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्ची का पाउडर, नमक स्वाद के हिसाब से आधा चम्मच लाल चिली फ्लेक्स, जो रेड चिली फ्लेक्स होती है वो, और थोड़ा सा हल्दी का पाउडर डालें और अच्छे से मिला दें। ये क्रिस्पी क्रंची सी स्टफिंग नाश्ते को बहुत मज़े का बनाती है। अब इसे और टेस्टी बनाने के लिए एक टेबल स्पून इसमें डालेंगे टमाटो सॉस और ताज़ा हरा धनिया। तो स्टफिंग चटपटी तैयार है और ये जो डो बनाया था, सूजी थोड़ी सी सख्त हो जाती है गूँथने के बाद। तो यहाँ पर सूजी एकदम परफेक्ट है। पाँच मिनट का रेस्ट कराने के बाद जैसे घर में रोटी बनाते हैं, बिल्कुल ऐसी ऐसी बॉल्स इसमें से निकालें और थोड़ा सा सूखा आटा लेकर इन्हें ऐसे बेल लें। तो जो गेहूँ का आटा होता है ना, जिससे रोटी बनाते हैं, उसी से इसे बेल लें और जैसे आप पूरी बनाते हैं, बिल्कुल ऐसी पतली पतली सारी पूरियाँ बनाकर तैयार करें। तो काउंटर टॉप पर चकले बेलन की मदद से जैसा चाहे आप इन्हें बना लें। उसके बाद ये मसाला बिल्कुल ठंडा करें और ये जो चपाती हमने बनाई है पूरी जैसी शेप की, इसके अंदर ये स्टफिंग भरे। जैसे मोमोज बनाते हैं, बिल्कुल इस हिसाब से स्टफिंग भरे इसमें और उसके बाद इस तरीके से इसे बंद करें। तो अगर आपको चपाती का साइज़ थोड़ा सा बड़ा लग रहा है तो किसी कटोरी की मदद से या फिर किसी कुकी कटर की मदद से बीच में से कट करें और अपनी पसंद के हिसाब से छोटा बड़ा इन्हें बना लें। स्टफिंग भरने के बाद बिल्कुल ऐसे लोक करें जैसे मोमोज को लोक करते हैं। और अब एक प्लेट में हल्का सा तेल लगाकर इन्हें रखें और हाई फ्लेम पर आठ से दस मिनट इन्हें स्टीम करें। तो बहुत ही बढ़िया चटपटा हेल्दी नाश्ता हमारा यहाँ पर तैयार है। देखिए कितने बड़े साइज़ की हो गई हैं, ना इसमें सोडा गया है ना इनो, और बहुत ही परफेक्टली स्टीम्ड हुए हैं, काफ़ी बड़े बड़े साइज़ के लग रहे हैं। तो बिल्कुल ऐसे यहाँ पर इन्हें निकालें। अगर आप इसे हेल्दी तरीके से खाना चाहते हैं तो यहीं पर इन्हें टमाटो सॉस के साथ, केचप के साथ आप इंजॉय करें, बहुत मज़े की लगती है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि थोड़े से क्रिस्पी ये बने और थोड़ा सा वेरिएशन इनमें चाहते हैं तो आप इन्हें इस तरीके से शैलो फ्राई या डीप फ्राई कर सकते हैं। मैंने इन्हें डीप फ्राई किया है, लेकिन विच इज़ टोटली ऑप्शनल. आप इन्हें शैलो फ्राई करें, थोड़े से तेल में फ्राई कर सकते हैं, सुपर क्रिस्पी हो जाएँगे, या फिर स्टीम्ड आप इन्हें गर्मा गर्म सर्व कीजिएगा, बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। अब मैं बीच में से कट करके इसे दिखाती हूँ। क्रिस्पी तो ये बहुत हैं, सूजी की वजह से बहुत क्रिस्पी बन जाते हैं और स्टीम्ड भी ये बहुत मज़े के लगते हैं। और ये देखिए कितने बढ़िया चटपटा सा हमारा पहला नाश्ता हो गया है तैयार। अब बनाते हैं दूसरा नाश्ता। तो ये जो नाश्ता है ये भी हम बिना प्याज लहसुन के बनाएँगे और बहुत ही हेल्दी तरीके से बनाएँगे। इसे भी आप दो तरीके से बना सकते हैं, मैं दोनों ही तरीके आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये गेहूँ के आटे का नाश्ता है जो कि बहुत मज़े का बनता है। दो टेबल स्पून फाइनली चॉप्ड धनिया, एक गाजर को कद्दूकस करें, सौ ग्राम कद्दूकस किया हुआ कॉलीफ्लावर यानी कि गोभी और एक बड़े साइज़ का एकदम बारीक कटा हुआ शिमला मिर्ची। सारी सब्जी को एक बर्तन में डालें, नमक स्वाद के हिसाब से डालें, चिली फ्लेक्स डालें, एक छोटा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर और साबुत जीरा भी इसमें डालें, बड़ा अच्छा स्वाद इससे आता है। आप इसमें चाट मसाला डाल सकते हैं, आमचूर पाउडर डाल सकते हैं और भी कोई सब्जी जो पसंद हो वो डाल सकते हैं। तो चटपटी बिना प्याज लहसुन की स्टफिंग तैयार है। अब एक बर्तन में डालें गेहूँ का आटा और इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून घी। शुद्ध घी डालें या फिर रिफाइंड ऑयल डालें, बहुत ही बढ़िया सा क्रिस्पी सा खस्ता सा फिर ये बनता है। नमक स्वाद के हिसाब से डालें और एक बड़े साइज़ का उबला हुआ आलू जिसे कद्दूकस किया मैंने वो इसमें डालें और थोड़ा सा टू पिंच के करीब इसमें डालेंगे मीठा सोडा। इससे थोड़ा फ्लेकी बनेगा, जैसे समोसे की लेयर होती है ऐसा बनेगा। और अब one fourth cup plus two tablespoon यानी कि एक चौथाई कटोरी जो होती है पानी की वो ले लें और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका आटा बना लें। कई बार आपका पानी थोड़ा कम या ज़्यादा भी लग सकता है। सॉफ्ट सा इसका डो बनाना है और पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट कराना है। बहुत ही मज़ेदार चटपटी सी ये नाश्ते की रेसिपी है, बहुत ही बढ़िया लगता है। बच्चों के टिफ़िन के लिए परफेक्ट ऑप्शन है। बच्चों का जैसे स्कूल शुरू हो गया तो दोनों ही तरीके का नाश्ता आप उन्हें दे सकती हैं। पंद्रह मिनट के बाद वापस से डो को अच्छे से नीड करें और चिकनी सी इसकी बॉल बना लें। बहुत ही स्मूथ सा ये डो होना चाहिए। फिर जितना भी डो आपके पास है ना, जैसे मैंने एक कप का मेजरमेंट दिया है तो सारा डो काउंटर टॉप पे रोल करें। बड़े से साइज़ का स्क्वायर में, रेक्टेंगल में, राउंड में जैसा चाहे आप इसे बेल सकते हैं। उसके बाद जो स्टफिंग हमने बनाई है वो इवनली स्प्रेड करें इसमें। आप इसमें ना पनीर भी डाल सकते हैं, उससे बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाएगा। अब देखिए मैं कैसे रोल कर रही हूँ, बिल्कुल ऐसे ऐसे रोल करें और थोड़ा टाइट टाइट रोल करें, लूज ये नहीं रहना चाहिए। उसके बाद लास्ट से इसके एजिस को बंद कर दीजिए, पानी वगैरह इस्तेमाल नहीं करना है, ऐसे चिपक चिपक जाएगा ये। उसके बाद इसे पीसेस में कट करें। तो एक एक इंची के गैप पर आप इसके पीसेस कट करें, उसके बाद हथेली के बीच में रखें और ऐसे दबा दें। थोड़ा पतला पतला इसको रखिएगा, ज़्यादा मोटे मोटे राउंड्स आपको नहीं बनाने हैं, नहीं तो बीच में से कच्चा रह जाएगा। और हथेली के बीच में अच्छे से इसे दबाना है। तो यहाँ पर देखिए हम इन्हें शैलो फ्राई कर रहे हैं, कम तेल का इस्तेमाल करके हम इन्हें फ्राई करेंगे।
तो लो टू मीडियम हीट पर तेल को अच्छे से गर्म करें। उसके बाद जितना भी एक कढ़ाई में ये आ सकता है नाश्ता, उतने पीसेस ज़रूर डालें, एक एक करके ना सेकें, नहीं तो ये हंड्रेड परसेंट अंदर से कच्चे रहेंगे। मीठा सोडा डालने की वजह से बड़े क्रिस्पी फ्लेकी ये बनते हैं। आप इसे स्टीम करके भी खा सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि आप जैसे मैंने राउंड्स बनाए हैं, आप इन्हें हाई फ्लेम पर 10 से 12 मिनट स्टीम कीजिए। उसके बाद आप इन्हें हल्का सा शैलो फ्राई कर सकते हैं या फिर एज it is खा सकते हैं। बहुत मज़े का लगता है। तो सारा सारा जो नाश्ता है बनकर तैयार है। बहुत बढ़िया चटपटा सा नाश्ता है, बिना लहसुन प्याज के बना है, कम तेल में बना है। तेल ज़्यादा डालना टोटली ऑप्शनल है। हल्के से तेल में आप इन्हें फ्राई करके एंजॉय कर सकते हैं। बच्चों से लेके बड़ों तक सभी को ये बहुत पसंद आता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें।